नमस्कार, मेरा नाम himanshu dhawan और Azoospermia के बारे में बताऊंगा मैं आज। सबसे पहले तो चीज़ समझ लो कि अगर आप पेशेंट हो Azoospermia के तो वीडियो देखने से स्पर्म कॉउंट नहीं बनते, सबसे पहली चीज़। और अगर आप बीसीओ डॉक्टर से होकर आ चुके हो और सबने आपको कह दिया है कि आपका कुछ नहीं हो सकता, आपको सिर्फ और सिर्फ आईवीएफ ही करवाना पड़ेगा, तो शायद वो भी गलत है। क्योंकि यहाँ पर हम जो हैं एक ऐसे पेशेंट की बात करेंगे जिनको स्पर्म कॉउंट ज़ीरो थे और आज की डेट में 25 मिलियन स्पर्म कॉउंट है विद इन 2 मंथ में। ज़्यादा टाइम नहीं लगा, 2 महीने में उनके स्पर्म कॉउंट इतनी जल्दी बढ़ गए, रेप्लिका कर गए। उसके पीछे हमारी कोई ताकत नहीं है, उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ हमने बस उनके कुछ एक ऐसे पॉइंट को पकड़ा, उनके जड़ को पकड़ा, जिसकी वजह से वो 2 महीने के अंदर अंदर 25 मिलियन स्पर्म कॉउंट लेकर बैठ चुके हैं। अगर मैं एक सिंपल सी एक अगर बोलूँ, ब-, बताऊँ मैं आपको एक चीज़, अगर आपको स्पर्म हेल्प करता है आपके ही चाइल्ड के लिए, मैं कहता हूँ कि वो ज़्यादा बेटर है या फिर वो बेटर है कि आपको डोनर की नीड पड़े, समझ रहे हो? क्योंकि देखो धीरे धीरे जैसे जो Azoospermia के पेशेंट हमारे पास आते हैं तो उनकी टाइमली टू टाइमली क्या होता है कि एजिंग भी होती है। एजिंग आने के बाद कॉम्प्लिकेशंस और बढ़ती हैं। 35 एज तक हम देखते हैं कि बहुत सारे कपल्स कॉम्प्लिकेशंस से जूझ रहे होते हैं कि कॉज ऑफ एजिंग, किसी के एग प्रॉपर टाइम पे नहीं बन रहे फीमेल बॉडी में, तो किसी के स्पर्म कॉउंट तब नहीं थे बट आज की डेट में प्रेजेंट है। क्योंकि हम पेशेंट देखते हैं तो वो कहीं ना कहीं निराश इस जगह से भी हो जाते हैं, अब तो स्पर्म बन गए हैं हमारे, अब क्या दिक्कत आ रही है। तो अब आपके पास एक ऑफर आ जाता है कि एक रास्ता आपके पास और खुल जाता है कि आपने अपने बच्चे के लिए आईवीएफ भी ट्राई कर लिया या आईयूआई करवा लिया। उसमें क्या होगा कि आपके पास आपके ही स्पर्म से आपके पास चाइल्ड होगा, जो आपको हेल्प एज इन देखा जाए जो पहले आप डोनर के थ्रू कर रहे थे अब वो आपके स्पर्म से होगा। यहाँ पर आपको सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि क्या होता है Azoospermia के पेशेंट बहुत जगह से धक्के खा कर आया हुआ होता है, किसी हकीम से धक्का खाया हुआ है, किसी ने, अ, एमबीबीएस डॉक्टर से भी खा रखे हैं, सबने उनके 3-3 महीने, 4-4 महीने, 6-6 महीने भी इलाज चला रखे हैं कि अभी नहीं तो कल नहीं, अभी नहीं तो कल नहीं। बट यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ देखते हैं, चेक करते हैं सिर्फ और 74 डेज़ की मेडिकेशन से, क्योंकि अगर हम पूरी प्रोसेस देखें ना, पूरा स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस देखें, 74 दिन से ऊपर का नहीं होता। अगर 74 दिन में अगर एनहेंस हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो वो वो यहीं पे स्टेबल रहेगा, उसके बाद उसमें कुछ होने के चांसेस कम मिलते हैं। बट कुछ ऐसे पेशेंट भी देखे हैं जिनके 6-6 महीने बाद भी दिखाई दिए कि शायद पहले वर्क नहीं कर पाया उस तरीके से, शायद उसने बाद में उसको रिजल्ट रिट शो कर दिया। जैसे हमने एक पुराने पेशेंट की एक मैंने टेस्टिमोनियल उनकी रिपोर्ट भी शेयर कर रखी है, वो थे 8 महीने के बाद उनका रिस्पॉन्ड किया। उनको तो चलो हमने देनी ही बंद कर दी थी मेडिकेशन कि तीन महीने से ऊपर हम देते नहीं है किसी को, बट उनको देनी भी बंद कर दी, उन्होंने ज़बरदस्ती मंगवाई कि नहीं नहीं आप भिजवा दीजिए, भिजवा दीजिए। उस टाइप में वो आज के डेट में बिल्कुल स्वस्थ हैं, ठीक है। उनका स्पर्म काउंट ऐसा इतने हैं कि जिससे आराम से वो कंसीव कर पाएँ। वैसे ही एक ये पेशेंट जिनकी मैंने आज आपको सबसे पहले रिपोर्ट दिखाई है, अब उन्होंने के साथ भी सेम था कि उनका nil sperm count आ रहा था, बट उनको दो महीने लगे। कॉज ऑफ कि उन्होंने एक दिक्कत नहीं थी, उनको बेसिकली ऑब्स्ट्रक्शन थी। ऑब्स्ट्रक्शन खोलना एज एन हमारे लिए फास्ट है, क्योंकि किसी भी टिश्यू की ग्रोथ कहीं पे भी हो सकती है। टिश्यू की ग्रोथ होना और उसको कम करना आयुर्वेद में आसान है। हमारे पास दवाइयाँ ऐसा हैं जो आपकी किसी भी टिश्यू की ग्रोथ को कम कर सकती है। अब टिश्यू की ग्रोथ को पहले थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि ब्लॉकेज हुई है तो टिश्यू की ग्रोथ कैसे हुई है। देखो सिंपली सी बात है, अगर सुना होगा गांठें होना, गांठें ऑर्गन के बाहर होगी तो वो विजिबल होती है, ऑर्गन के अंदर होती है तो पता नहीं चलती। अब वो टिश्यू की ग्रोथ कहीं पे भी हो सकती है, वो किसी भी नली में हो सकती है, क्योंकि नीचे सारी नलियाँ ही हैं एक तरीके से। स्पर्मेटिक कॉर्ड हो गया, सेमिनल वेसिकल से निकलने वाला हो गया, यूरिनरी से निकलने वाला हो गया, बहुत सारी नलियाँ होती है। अब उस नली में कोई भी ऐसा जगह जहाँ पर टिश्यू बड़े सॉफ्ट हो रहे हो और वहाँ पर ब्लड का फ्लो थोड़ा सा बेटर हो गया हो या बढ़ गया हो, बेटर नहीं बोलूँगा बढ़ गया हो, जिसकी वजह से उस टिश्यू ने अपने ग्रोथ लेनी चालू कर दी, ठीक है, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ना चालू कर दिया, क्योंकि शरीर हमेशा बढ़ता है, एक्सपेंड करता है। अगर आज आप लीन हो ना, लीन के बाद धीरे धीरे अगर आप एजिंग में जाओगे ना तो आप चौड़े होने चालू हो जाओगे, हाइट तो रुक जाएगी बट आप चौड़े होने चले जाओगे। ये एक बॉडी का फिनोमिना है कि उसने बढ़ना ही बढ़ना है, चाहे एजिंग तक। एक सर्टेन एज आती है जिसके बाद हम लैक होना चालू करते हैं, उस टाइम हम कमज़ोर होना चालू करते हैं। मतलब उस एज तक आप हमेशा कहीं ना कहीं से किसी ना किसी जगह से आप थोड़ा थोड़ा बढ़ते जाओगे, चाहे पेट से बढ़ो, चाहे अपने बॉडी स्ट्रक्चर से बढ़ो, चाहे आपके कंधे ब्रॉड हो रहे हो, चाहे आपका पेट बढ़ रहा हो, चाहे आपकी थाइस बढ़ रही हो, चाहे आपके अलग अलग जगह पे कुछ ना कुछ ग्रोथ होती रहती है। अब वो ग्रोथ किसी नली के अंदर हो गई, ऐसी नली में हो गई जिससे स्पर्म बाहर ही नहीं आ रहा, तो वो ग्रोथ रोकना हमारे लिए आसान होता है। अगर हमने वो ग्रोथ को काबू में कर लिया तो आपका स्पर्म काउंट आपके सामने आपकी सीमेन एनालिसिस की रिपोर्ट में नेक्स्ट महीने या उसके अगले महीने आपको दिख जाएगा। ये एक बेसिक Azoospermia को समझ लीजिए कि जिसमें आप निराश हो चुके थे, जिसमें आपने ये सोच लिया था मेरा कुछ नहीं हो सकता, बट वहाँ पर भी आपको आपकी रिपोर्ट जस्टिफाई कर देती है कि आप कितने दिक्कत से और कहाँ आप ठीक होने वाली स्टेज पे पहुँच गए। अगर आपको Azoospermia या nil sperm count के बारे में नहीं समझ आ रहा कि आपने दो तीन डॉक्टर को दिखा लिया, सबने आपको आईवीएफ रिकमेंड कर दिया, तो आप चिंता ना करिए, आप मेरी टीम से फ्री कंसल्टेशन लीजिए। मैं नहीं देता फ्री कंसल्टेशन, बट मेरी टीम जरूर देती है फ्री कंसल्टेशन। आप नीचे दिए हुए नंबर पे उनसे बात कर लीजिए और अपनी रिपोर्ट्स को भेज दीजिए, जिससे वो चेक कर लें और फिर उसके बाद वो आपको कॉल बैक कर लें, जिससे आपको आसानी हो उनसे बात करने के लिए और उनको आसानी हो आपकी प्रॉब्लम को समझने के लिए। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। अगर आप तो ठीक हो गए हो गए या होने वाले हो गए या जैसे भी होगा, बट जो नहीं ठीक हो रहे क्या पता उसके लिए हेल्पफुल हो जाए।